Hey everyone, welcome to coding scenes. अब बात करेंगे Promise के बारे में। बेसिकली हमें Promise जो है ई एस सिक्स यानी एक्मा स्क्रिप्ट वर्जन सिक्स से Promise मिलना शुरू हुआ। सो बेसिकली इसका इंट्रोड्यूस क्यों हुआ, Promise हमें क्यों मिला, हमारे पास क्या अल्टरनेट ऑप्शन था। बेसिकली Promise जो हमें मिला है JavaScript में, जब भी, भी आप असिंक टास्क परफॉर्म करते हैं, ठीक है, असिंक मतलब असिंक, असिंक्रोनस, जिसका रिजल्ट जो है फ्यूचर में आपको मिलेगा, ठीक है, ऐसे टास्क के लिए हमें Promise मिला ई एस सिक्स में, ठीक है। लेकिन ई एस सिक्स से पहले यानी कि ई एस फाइव और उससे पहले हमारे पास क्या था, हम बेसिकली एक पैटर्न यूज़ करते थे जिसका नाम कॉल बैक है। और बेसिकली कॉल बैक हमेशा यूज़ होता है, इससे हम बच नहीं सकते। लेकिन कॉल बैक, अ, के होते Promise क्यों आया? कहीं कहीं ऐसे सिनेरियोज थे जहाँ पे आप मल्टी असिंक्रोनस टास्क यानी कि बहुत सारे असिंक्रोनस टास्क परफॉर्म कर रहे हैं, वहाँ पर कॉल बैक जो है एक के अंदर एक के अंदर एक के अंदर नेस्टेड होती जाती थी। जहाँ से एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें, हम यहाँ पे देख सकते हैं जैसे इस स्निपेट में हमें क्या दिख रहा है कि बेसिकली यहाँ पर ऐसा ये सारे असिंक टास्क मान लीजिए, ठीक है, यहाँ पर असिंक टास्क होते हुए भी कैसा है कि यहाँ पे कॉल बैक यूज़ हो रही है। सो फंक्शन एक कॉल बैक है, फिर एक और फंक्शन कॉल बैक, सो ये देख रहे हैं ये नेस्टेड कॉल बैक चलती आ रही है। तो बेसिकली यहाँ पर ट्रैक करने में या ट्रेस करने में जो भी अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आया, इसमें कुछ किसी का रिजल्ट नहीं आया, तो इसमें डिबग करने में बहुत प्रॉब्लम होता था। और यहाँ पे सिर्फ मान लीजिए आप सक्सेस हैंडल कर रहे हैं, यहाँ पे एरर भी हैंडल कर सकते थे। उस केस में ये जो पैटर्न हम देख रहे हैं ना, इसको हम इम्प्लीमेंट करने में और इसको मेंटेन करने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। और ये इतना ही नहीं, लेट्स से अगर आपके पास और भी फंक्शंस हैं, जैसे कि बेसिकली एक टास्क जो दूसरे से कनेक्टेड है, जैसे कि पहले आपने अमेज़ोन पे ऑर्डर किया, उसके बाद ऑर्डर के बाद ये जाएगा, अ, कंफर्मेशन के लिए, फिर जाएगा पेमेंट के लिए। सो ये सारे अगर सिंक्रोनस टास्क है, कितने देर लगेंगे पेमेंट कंफर्मेशन में नहीं पता, राइट, तब तक आप नहीं रुकोगे। तो ऐसे चीज़ के लिए आई मीन वैसे एक सिनेरियो में ये कितना भी अंदर जा सकता है और आपका रिजल्ट लास्ट में यहाँ पे आ रहा है। तो वैसे कॉल बैक बुरा नहीं है, लेकिन जब ऐसे पैटर्न्स बन जाते हैं, जब ऐसे प्रॉब्लम आते हैं, तब इसका कोई सोल्यूशन लाना पड़ता है। तो इस केस में Promise हमारा यही सोल्यूशन है। बेसिकली इन सब Promises, इन सब जो, अ, सिनेरियोज हमने देखा जिसमें नेस्टेड कॉल बैक यूज़ हो रही है, उसको फिक्स करने के लिए, उसका सोल्यूशन, अ, लाने के लिए JavaScript ने ई एस सिक्स में यानी एक्मा स्क्रिप्ट वर्जन सिक्स में Promise का इंट्रो-, अ, Promise का इंट्रोडक्शन दिया और बेसिकली वहाँ से हम Promise यूज़ कर पाए। तो Promise बेसिकली क्या है? Promise जैसे कि कॉल बैक एक बेसिक फंक्शन है, ठीक है, ये एक फंक्शन है, नॉर्मल फंक्शन, ठीक है, ये कोई स्पेशल काइंड ऑफ, अ, ऑब्जेक्ट नहीं है यहाँ पे। लेकिन Promise जो है special kind of JavaScript object है, ठीक है, ये मोस्टली असिंक टास्क बहुत अच्छे से हैंडल करता है विदाउट मतलब चीज़ों को मिस किए बिना। यानी कि यहाँ पर आपको वैसे पैटर्न्स देखने को नहीं मिलेगी जहाँ पे कॉल नेस्टेड हो रही है, नेस्टेड हो रही है, और आप यहाँ पे जो हम लिखते हैं वो बेसिकली इतना, अ, एफिशिएंट है कि आपको ट्रैक करने में ईजी रहेगा।
तो यहाँ पे बेसिकली इसका मेन मकसद क्या है, it produces a value after a synchronous operation, ठीक है। जाहिर सी बात है, इवन कॉल बैक में भी अगर लेट्स से एक फंक्शन है, ठीक है, एक्स दी और यहाँ पे कॉल बैक है, ठीक है, तो यहाँ पे जो रिजल्ट मिलती थी ये सक्सेस होने के बाद मिलती थी, राइट। इसमें सेम यहाँ पे ऐसे ही है, ये भी एक प्रोड्यूस करता है वैल्यू या फिर वैल्यू इन द सेंस यहाँ पे आप रिजल्ट मान सकते हैं। जब भी असिंक्रोनस ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है या फिर सक्सेस होता है या फिर एरर आता है। अब कंप्लीट दो तरीके से हो सकता है, राइट, सक्सेस या फिर एरर, ठीक है। ये चीज़ हमें समझ में आता है जनरली एक प्रोग्राम या फिर एरर रिटर्न करेगा या फिर सक्सेस, राइट, दो ही चीज़ होती है सिनेरियो। अब यहाँ पे बेसिकली Promise को और एक वे में समझने का क्या मतलब है कि एग्जाम्पल के लिए ये सन है, ठीक है, इसने अपने फादर से Promise किया कि ये एग्जाम में टॉप आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक Promise बना, ठीक है, Promise क्रिएट हुआ, राइट, Promise किया गया। अब ये Promise के दो ऑप्शन है, या फिर Promise बन अ, को पूरा किया जाएगा यानी कि Promise कंप्लीट होगा या फिर इनकम्प्लीट रहेगा, राइट, या फिर या आप Promise को कंप्लीट करते हैं या फिर ब्रेक करते हैं, राइट, दो चीज़। तो कंप्लीट यहाँ पे हम कैसे समझते हैं, रिजॉल्व, यानी कि आपने Promise रिजॉल्व कर दिया, और इनकम्प्लीट रहा तो यहाँ पे आप क्या बोलते हो, रिजेक्ट हो गई, ठीक है। ये दो टर्म में हम समझ सकते हैं Promise के लैंग्वेज में, JavaScript के लैंग्वेज में। रिजॉल्व मतलब आपकी Promise आपने पूरा कर दिया बिना कोई प्रॉब्लम के, यानी कि एरर कोई नहीं आया। और रिजेक्ट मतलब कि आपने Promise पूरा नहीं किया, कोई एरर आ गया कुछ। लेकिन इस टर्म में अगर सन एग्जाम में फेल होता है या फिर कुछ भी, तो या में उसने रिजेक्ट कर दिया Promise को। अगर ये पास आता है या फर्स्ट आता है तो रिजॉल्व कर दिया, राइट। अब बेसिकली जब Promise का कोई रिजल्ट आ जाता है तो उसको बोलते हैं कि हाँ Promise जो है सेटल्ड हो गया, ठीक है, इसका स्टेट है, ठीक है। अभी हम बात करेंगे इसके बारे में। और अभी ये दोनों में से कोई रिजल्ट आता है या फिर रिजेक्ट या फिर रिजॉल्व, तो इसको बोलते हैं कि बेसिकली अगर रिजॉल्व किया तो आपने फुलफिल कर दिया Promise, राइट। तो बेसिकली, बेसिकली अगर आप रिजल्ट, अ, पॉजिटिव देते हो, रिजल्ट एग्जाम में पास होके या फिर कुछ भी, तो रिजॉल्व, अगर फेल आते हो तो फिर यहाँ पे आप Rejected या फिर एरर बोल सकते हैं, ठीक है। अब Promise जो है ऐसे समझ गए, लेकिन एक चीज़ देखिए यहाँ पर Promise के कितने स्टेट हैं। बेसिकली अगर Promise है, ठीक है, तो इसके स्टेट अगर आप देखोगे तो स्टार्ट होता है शुरू में, पहले आता है पेंडिंग, ठीक है। पेंडिंग मतलब कि लड़के ने अपने पिता से Promise किया कि एग्ज़ाम में टॉप आएगा, ठीक है। अब एग्ज़ाम हुआ नहीं है, चल रहा है, ठीक है, लेट्स एग्ज़ाम हो गया, ठीक है, उसके बाद रिजल्ट आया, रिजल्ट में ये पास हो गया। अब इसका स्टेट क्या आएगा, Fulfilled, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए ये रिजल्ट इसका आया, फेल हो गया, तो अल्टरनेट क्या था यहाँ पे, क्या था आपका, let's Rejected, ठीक है।
सो बेसिकली आपने यहाँ पे क्या किया, Promise जो है रिजेक्ट हो गया, राइट, क्लियर है। अब दो स्टेट है, Promise का स्टेट क्या था, पेंडिंग, उसके बाद Rejected, Fulfilled, ठीक है। ये, ये स्टेट के बारे में अगर हम बात करें तो, ठीक है, एक दो तीन, तीन स्टेट है टोटल। पेंडिंग कब, जब इसके एग्ज़ाम अब तक नहीं दिया, ठीक है, लड़के ने एग्ज़ाम दे दिया तो अब कोई रिजल्ट आएगा, फेल या पास, तो Rejected या फिर Fulfilled, ठीक है। अब इसके बाद जो होता है, अब जब ये दोनों में से कोई एक रिजल्ट आ जाता है, Fulfilled या Rejected, तो इसको बोलते हैं सेटल्ड, यानी कि ये Promise का काम ख़त्म हुआ, ठीक है। तो क्या समझ में आया, Promise जब बनता है तो पेंडिंग स्टेट में होती है, जब वो कोई रिजल्ट लेके आता है या फिर Promise मतलब एग्जीक्यूट हो जाती है और कंप्लीट होता है, उस केस में Rejected होता है या फिर Fulfilled होता है, दो, ठीक है, और सेटल्ड, ऐसे समझ सकते हैं। सो बेसिकली कैसा है, Promise, ठीक है, पेंडिंग, ये कब, जब आपने Promise बनाया, अब इसका क्या रहेगा स्टेट, या फिर फुल फिल्ड होगी या फिर आपका क्या रहेगा, ये फेल होगा, ठीक है। सो फेल के केस में हम क्या बोलते हैं, Rejected, ठीक है। और ये बेसिकली किस में कवर होता है, ये हो, इसको बोल सकते हो कि आप सेटल्ड हो गया, ठीक है। एक बार आपने रिजेक्ट कर दिया तो रिजेक्ट हो गया, Fulfilled मतलब Fulfilled कर दिया यानी रिजॉल्व कर दिया। तो बेसिकली ये जो हम देख रहे हैं, ये Promise का, ये जो अपने को डिटेल मिल रही है ना, ये Promise के कौन से प्रॉपर्टी पे रहती है, ठीक है, ये रहती है स्टेट के ऊपर। सो Promise का स्टेट होता है, ठीक है, ये स्टेट पे अवेलेबल होती है, पेंडिंग या फिर Fulfilled या Rejected, क्योंकि Promise बताएगा ना कि हाँ कोई असिंक टास्क कर रहा था, नेटवर्क कॉल कर रहा था, सक्सेस हुआ फेल हुआ। सो इसका एक प्रॉपर्टी हुआ स्टेट, और दूसरा प्रॉपर्टी क्या होता है अगर आप बात करोगे तो सिंपल सा रिजल्ट। रिजल्ट जो होता है शुरू में जब आपका सेकेंड प्रॉपर्टी ये, ठीक है, सो ये रिजल्ट, रिजल्ट बेसिकली क्या है कि अगर जब आपका पेंडिंग स्टेट में रहता है तो इस वक्त आपका रिजल्ट क्या रहता है, आपका अनडिफाइन रहता है, क्योंकि आपको नहीं पता कि ये लड़का फेल करेगा या पास करेगा, राइट। रिजल्ट उसके बाद अगर Fulfilled होता है तो उसका रिजल्ट क्या होता है, आपको कोई वैल्यू मिला कि हाँ स्कोर, या फिर इस केस में स्कोर मिला, लड़के ने पास किया तो, या फर्स्ट किया तो। रिजेक्ट केस में आपको क्या मिलेगी, एरर मिलेगी, ठीक है। तो बेसिकली ये एरर और या फिर आपको मिलेगी वैल्यू जो आप देख रहे हो, और जब पेंडिंग स्टेट में होता है तो अनडिफाइंड। सो Promise की दो प्रॉपर्टीज़ होती है, इंटरनल रिजल्ट और स्टेट, ठीक है। स्टेट पेंडिंग जब Promise क्रिएट होता है, Fulfilled रिजल्ट होता जब आ जाता है, या फिर Rejected, और जब रिजल्ट आ जाता है तो उसको बोलते हैं स्टेट सेटल्ड, ठीक है। सो अब समझ में आ गया। अब बात चलिए कब का एक काम करते हैं, एक नॉर्मल Promise क्रिएट करते हैं, ठीक है।
बेसिकली Promise क्रिएट करने से पहले एक चीज़ देखते हैं। अगर मैं यहाँ पे Promise टाइप करूँ, ठीक है, तो मुझे क्या मिलेगी, उसका कोड मिलता है, बोलते हैं फंक्शन है, ठीक है। अगर मैं एरे टाइप करूँ तो क्या मिलता है, फंक्शन, ठीक है। अब समझ में आ रहा है कुछ धीरे धीरे मुझे कि बेसिकली एरे को आप अगर न्यू एरे लिखते हो तो क्या होता है, एरे क्रिएट हो जाती है, राइट, है ना। उसी तरह यानी कि न्यू के आगे आप Promise लेगा, लिख सकते हो। तो बेसिकली ये भी एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन है जो कि Promise ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए यूज़ होता है। अब जैसे न्यू एरे में अगर आप जो वैल्यू दोगे वही वैल्यू आपको क्रिएट हो जाती है, यानी कि उतने आप एरे बनाओगे, राइट, है ना। सो बेसिकली यहाँ भी ऐसा ही है, Promise भी आपको पैरामीटर लेता है। अब समझते हैं क्या है बेसिकली। और दूसरी बात, अगर मैं Promise अगर है तो इसका प्रोटोटाइप भी होगा। तो अगर Promise का प्रोटोटाइप में हम देखेंगे तो मुझे क्या दिखती है, कैच, फाइनली, then. अब इससे हमें क्या समझ में आता है कि Promise जैसे कि एरे के प्रोटोटाइप में जो भी होता है वो हम यूज़ कर पाते हैं, राइट। एरे के ऊपर जो भी, जब भी आप एरे क्रिएट करते हैं तो उसके ऊपर जैसे अपने को ये मिलता है ना, फिल्टर, फाइंड, ये सब आप उस पर कॉल कर पाते हैं। इसका मतलब जो Promise है उसके ऊपर आप ये सब कॉल कर पाएंगे, कैच, फाइनली, then, ठीक है। अब देखते हैं कि ये चीज़ कब हम क्रिएट कॉल कर पाएंगे, ठीक है। इतना ध्यान में रखना है कि ये सब चीज़ होती है, कैच होता है, आप कुछ लोग को तो आपको पता भी है कि बेसिकली है क्या, राइट। यहाँ पे हम देख रहे हैं कंस्ट्रक्टर। सो Promise क्या बता रहा है कि अपना Promise के पास एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, इससे Promise क्रिएट होता है, राइट। और कंस्ट्रक्टर के अंदर हमें क्या दिख रही है, ये देखिए ऑल, ऑल सेटल्ड, राइट। उसके बाद हमें क्या दिख रही है, रेस, रिजेक्ट, रिजॉल्व, है ना। सो रिजेक्ट और रिजॉल्व मुझे दिख रही है, ये बेसिकली क्या दिख रहा है, फंक्शन है, है ना। सो Promise के प्रोटोटाइप के कंस्ट्रक्टर के अंदर, ठीक है। सो कंस्ट्रक्टर फंक्शन के अंदर मुझे क्या दिख रहा है कि ये रिजेक्ट और रिजॉल्व करके दिख रहा है मुझे, ठीक है। इसका मतलब कि ये और ऊपर से क्या रिजेक्ट और रिजॉल्व फंक्शन है। इसका मतलब कि एक बार हम Promise क्रिएट करते हैं फिर समझते हैं क्या है। अब let's say मैंने यहाँ पे Promise क्रिएट करना चाहा तो मैं एक वेरिएबल का नाम दे दिया Promise. अब क्योंकि Promise फंक्शन है, फंक्शन कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, तो मैं इसके आगे न्यू लगा सकता हूँ। अब ये कह रहा है ना कि इसको एक फंक्शन चाहिए, एग्जीक्यूटर चाहिए, एग्जीक्यूटर फंक्शन जो इस Promise को रन करेगा, ठीक है। देखिए बेसिकली लड़के ने Promise किया, लेकिन अब Promise को कौन ट्रैक करेगा, राइट। मतलब बेसिकली अब यहाँ पे वो लड़के का रोल आएगा ना कि Promise को मतलब पास करेगा या फेल करेगा, जो भी Promise को एग्जीक्यूट करने वाला कोई होना, होना चाहिए ना, तो अब वो हम बनाएंगे। तो बेसिकली हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसके अंदर ये बोलता है कि फंक्शन पास करो, ठीक है। तो मैंने फंक्शन पास किया, ये पैरामीटर लेता है as a function, call back function, right. जैसे हमें पता है ना कि अपना एरे या फिर जो भी है डॉट फिल्टर भी अपना कॉल बैक फंक्शन लेता है, राइट, मैप भी लेता है, है ना, एरे के ऊपर। तो Promise भी एक कॉल बैक फंक्शन लेता है। बेसिकली कॉल कॉल बैक नहीं बोलते, ये हम जो दे रहे हैं एग्जीक्यूटर फंक्शन है, ठीक है। ये Promise इसको यूज़ करेगा एग्जीक्यूट करने के लिए।
Promise को, ठीक है, स्पेलिंग सही लिख लेते हैं। सो बेसिकली Promise के अंदर हम क्या पास कर रहे हैं, एग्जीक्यूटर फंक्शन। अब ये फंक्शन के अंदर हमें क्या दिख रही है कि यहाँ पे JavaScript में एक दो चीज़ प्रोवाइड करेगा, एक इसको बोलेंगे रिजॉल्व, एक करेंगे रिजेक्ट, ठीक है, ठीक है। सो दो चीज़ प्रोवाइड कर रहा है और ये चीज़ हमें कहाँ देखने को मिली थी, इसके कंस्ट्रक्टर फंक्शन पे, राइट। अगर मैं Promise डॉट प्रोटोटाइप और अगर आप कंस्ट्रक्टर करोगे तो हमें क्या दिखेगी, सॉरी ऐसे नहीं दिखेगा, ये देखिए अगर मैं इसके कंस्ट्रक्टर पे जाऊँ तो मुझे क्या दिखेगा, रिजेक्ट रिजॉल्व। रिजेक्ट क्या फंक्शन है, रिजॉल्व क्या फंक्शन है। इसका मतलब ये जो पैरामीटर मुझे मिल रही है आर्ग्यूमेंट जो JavaScript हमें देगा वो क्या है, वो फंक्शन है। तो मैं अगर रिजॉल्व करूँ यहाँ पे, ठीक है, और रिजॉल्व फंक्शन है तो मैं इस पर कोई भी पैरामीटर पास कर सकता हूँ, हेलो रिजॉल्व करके मैं कुछ भी लिख दिया, ठीक है। अब कैसा है कि Promise अगर मैं प्रिंट करूँ तो मुझे क्या दिखेगा, सिंपल सा, अगर मैं प्रिंट करूँ तो ये क्या बोल रहा है, fulfilled, hello resolve, right. So basically just हमें बात किया ना कि Promise का कितना स्टेट होता है, राइट, पेंडिंग, Fulfilled या Rejected. इस केस में कोई एरर नहीं आया, ठीक है। अगर मैं वही रिजेक्ट कर दूँ तो क्या आएगा, रिफ्रेश, क्या बोल रहा है, Rejected. इसका मतलब कि, और ये एरर भी दिया, राइट, और यहाँ पे बेसिकली एरर दे रहा है कि आपका Promise फेल हो गया और एरर थ्रो किया। इसका मतलब कि रिजेक्ट जो है तब यूज़ करना है जब आपको एरर करना है, एरर आपको आउटपुट में एरर देनी है, ठीक है। रिजॉल्व कब करना है, जब आपको सक्सेस देना है। तो let's say यहाँ पे देता हूँ सक्सेस, ठीक है, ऐसे लिखा, और मैं अगर यहाँ पे देखूँगा तो मुझे ये मिलती है सक्सेस, ठीक है, और ये Fulfilled हो गया। अब कैसा है कि अगर मैं इसके प्रोटोटाइप पे देखूँ, ठीक है, इसके Promise के, तो मुझे दो चीज़ दिख रही है। ये कह रहा है ना कि आप इस पर कैच यूज़ कर सकते हैं, फाइनली यूज़ कर सकते हैं, then use कर सकते हैं, ठीक है, बेसिकली फंक्शंस हैं, है ना। तो एक काम करते हैं, Promise के ऊपर मैं then use करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे let's say कुछ भी रिजल्ट लिखता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर जो मुझे रिजल्ट मिलेगी या वैल्यू, ठीक है, let's say मैं यहाँ पे लिखता हूँ वैल्यू, ओके, क्या मैं लिख देखते हैं लाइन नंबर नाइन पे, तो ये बेसिकली लाइन नंबर नाइन मुझे मुझे दिख रहा है कंसोल डॉट लॉग वैल्यू, ये मुझे क्या दे रहा है, सक्सेस दे रहा है, राइट। अब क्या है यहाँ पे रिजेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे मैं then block वापस लगाता हूँ। अब मैं रिफ्रेश किया तो इसने मुझे क्या दिया, Promise फेल्ड हो गई, राइट। इसका मतलब कि यहाँ पे Promise हमारी फेल हो गई, लेकिन एरर हमें कहाँ पे दे रहा है, कंसोल पे। Let's say ये एरर हमें नहीं मिले, राइट। यहाँ पे, यहाँ पे अपने यहाँ पे लॉग हो रहा है क्या कुछ, let's say this is my then block, ये चल रहा है क्या अगर एरर जनरेट होता है तो।
नहीं चल रहा, राइट। इसका मतलब एरर जब होती है तो नहीं यहाँ पे आता है, अगर यहाँ पे रिजॉल्व होगा, ठीक है, तो ही यहाँ पे आता है, राइट। रिफ्रेश किया और ये देखिए this is my then block. इसका मतलब ये तब यूज़ करना है जब आपका सक्सेस हो, ठीक है। अगर फेल हो तो यहाँ पे आप डॉट करके चैन कर सकते हैं, ठीक है, एक के बाद एक। अब चेन करने का मतलब कि आप कंटिन्यू कर रहे हैं इसी का, ठीक है। और ट्राई और कैच जैसे चीज़ों में आपने पढ़ा है कि ये क्या देगा आपको, एरर देता है, है ना। यहाँ पे आप एरर को प्रिंट कर सकते हो। तो मैं अगर यहाँ पे कंसोल लॉग करूँ तो अब मेरा यहाँ पे एरर आ जाएगा। रिफ्रेश, अच्छा मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, रिजेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और मैं रिफ्रेश करता हूँ, मेरा क्या है यहाँ पे फेल्ड। इसका मतलब कि हम अब कंसोल पे कोई एरर नहीं आ रहा। और जैसे ही मैं इसको हटाता हूँ then block को, कैच ब्लॉक को, तो इस यहाँ पे कंसोल पे एरर आती है, यानी कि इस एरर को हम हैंडल कर पा रहे हैं और हम इसके साथ कुछ भी लाइक कर पाएंगे। जैसे आपको कस्टम कुछ प्रिंट करना है, पॉपअप दिखाना है, है ना। इसके बिना तो आपको कुछ मिल भी नहीं रहा एरर ना, यानी हम एरर पे एक्सेस पा रहे हैं यहाँ पे। तो हमें समझ में क्या आया कि ये error, this is called when errored out. जब भी एरर होती है तो ये ब्लॉक कॉल होता है, और जब भी सक्सेस होता है तो ये ब्लॉक कॉल होता है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया बेसिकली। और एक और होता है, हम इसके आगे डॉट फाइनली भी कर सकते हैं। ये बेसिकली ऑप्शनल है और आप यूज़ करना चाहे तो। ये क्या करेगा, जब लेट्स आपका Promise ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, रिजॉल्व हो गया या रिजेक्ट हो गया, यानी कि उसका स्टेट Fulfilled हो गया या फिर एरर हो गया, इन the case मतलब मैं बात करूँ अगर सेटल हो गया तो, जब Promise आपका सेटल्ड हो गया जो हमने स्टेट पढ़ा था, तब this is finally state ये कॉल होगा। इस केस में अगर रियल एग्जांपल लेना चाहते हैं तो मान लीजिए कि आपने एपीआई कॉल किया, उसके बाद या फिर फेल हो गया या फिर पास हो गया, लेकिन लास्ट में आपको क्या करना पड़ता है, लोडर जो चल रहा है उसको स्टॉप करना है, ठीक है, या फिर आपको कोई शो सम मैसेज, ठीक है, ऐसे कुछ भी करना है तो यहाँ पे आप कर सकते हैं बेसिक, या फिर कोई वेरिएबल क्लीन करना है, ठीक है, ये सब काम आप यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि ये चाहे फेल हो चाहे पास हो, ये दोनों केस में चलेगा। ये देखिए this is finally state, even fail होने के बाद भी चल रहा है ना, और मैं इसको रिजॉल्व कर दूँ तो भी चलेगा। यहाँ पे देता हूँ सक्सेस, ठीक है, इस केस में भी चलेगा। फाइनली स्टेट जो होता है, वैसे अपने पास ट्राई कैच फाइनली होता है, ये दोनों स्टेट में चलता है, ठीक है। तो I hope ये समझ में आया होगा आपको कि यहाँ पे क्या हो रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली क्या बात है ना, कि ये जो then block है, ठीक है, यहाँ पे जो मैंने यूज़ किया ना, ये resolve basically asynchronous task perform कर सकते हैं। यहाँ पे तो बिल्कुल टाइम नहीं लगा because इसने तुरंत रिजॉल्व कर दिया, ठीक है, ये क्विक रिजॉल्व हो गया ना, इसने ज़रा सा भी टाइम नहीं लिया। लेकिन एक एक एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, अगर मैं यहाँ पे कंसोल लॉग करूँ, ठीक है, this is start, ठीक है, उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर This is sorry मैं यहाँ पे करता हूँ this is first this is second और एक प्रिंट करता हूँ, एक लास्ट में करता हूँ दिस इज़ थर्ड ठीक है? अब ये देखिए, जब मैं रिफ्रेश करता हूँ तो मुझे क्या दिखा this is first this is second तुरंत प्रिंट हो गया, फिर दिस इज़ थर्ड प्रिंट हुआ, उसके बाद this is my then block success और फाइनली आ रहा है। इसका मतलब कि बेसिकली ये चीज़ कौन हैंडल कर रहा है, अपना इवेंट लूप हैंडल कर रहा है, राइट? यानी कि ये असिंक्रोनस इससे पता चलता है। सिंक्रोनस मतलब क्या, एक के बाद एक टास्क होता रहेगा, ठीक है। सो एक के बाद एक टास्क मतलब जो ब्लॉकिंग है, जो टाइम ले सकता है, जो सिंक्रोनस नहीं है, राइट, वो उसको इवेंट लूप हैंडल करेगा बाद में, लेकिन जो ब्लॉक नहीं कर रहा वो आगे बढ़ेगा। सो दिस इज़ फर्स्ट आगे बढ़ा, उसके बाद दिस इज़ सेकेंड आया, ठीक है, उसके बाद ये नहीं आया, ये आ गया, उसके बाद ये आया। जबकि यहाँ पे देख रहे हैं ना कोई सेट टाइम आउट नहीं था, है ना, सारा चीज़ मैंने कहीं पे टाइमर नहीं लगाया, कुछ भी ऐसा नहीं लगाया जो रोक रहा है, फ्यूचर में रिजल्ट दे रहा है। इससे मैं क्या पता चला कि ये चीज़ असिंक्रोनस काम कर रही है, राइट। इसीलिए अपना फर्स्ट सेकंड थर्ड पहले आ गया, चाहे हम कहीं पे भी लिखे, और लास्ट में रिजल्ट इसका आया, राइट। अब एक चीज़ और देखते हैं, यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, तुरंत ना रिजॉल्व करके मैं यहाँ पे सेट टाइम आउट कर सकता हूँ। एग्जाम्पल के लिए क्या, मैं यहाँ दिखा रहा कि ये लेट्स से मैं कुछ टास्क परफॉर्म कर रहा हूँ जो लॉन्ग टाइम ले रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आपको लेट्स से मैं देता हूँ एक सेकेंड, ठीक है, और यहाँ पे मैं रिजॉल्व करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे रिजॉल्व करूँगा और यहाँ पे क्या लिख रहा है, this is result from server, ठीक है, ये चीज़। अब यही चीज़ क्या होगा, मुझे एक सेकेंड बाद मिलेगा। तो बेसिकली ऐसा समझिए कि मैंने नेटवर्क कॉल किया, और अगर यहाँ पे जाऊँ तो मुझे रिफ़्रेश करता हूँ और पहले ये आया फिर ये आया, right. So this is my then block, this is result from server, right. एक काम करते इसको अब हटा देते कंसोल लॉग को, ये बस समझने के लिए था कि Promise कैसे चल रहा है, राइट। इवन दो हम कोई टाइम टेकिंग नहीं ले रहे थे, टाइम ब्लॉकर नहीं कर रहे थे। तो अब ये देखिए, this is my then block, this is result from server, this is finally state, right. So ये समझ में आया, राइट, कि आप बेसिकली Promise को लेके अब कॉल बैक ना यूज़ करके आप ये कर सकते हैं। सो ये कितना सिंपल है, राइट। आप बेसिकली कोई कॉल बैक मतलब बेसिकली इवन तो यहाँ कॉल बैक ही यूज़ कर रहे हैं, लेकिन ये एक पैट इस पैटर्न में लिखने पे थोड़ा सा डिबग करने में और काफ़ी एलिगेंट है, राइट, देखने में, जो हम कॉल बैक फंक्शन यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल के लिए भी देख लीजिए, या फिर मैं ऐड का ही बना रहा था, राइट। यहाँ पे बेसिकली मैं यहाँ पे क्या कर रहा, एक्स कॉमा वाई ले रहा, ठीक है, ये चीज़ बस बताने के लिए। और यहाँ पे क्या होती थी, अपने को कॉल बैक आता था, ठीक है। यहाँ पे आप क्या कर रहे थे, सेट टाइम आउट करके यहाँ पे आप क्या कर रहे थे, बेसिकली ये दिखा रहे थे कि इतना टाइम लेते हैं ना, और यहाँ पे सी बी के अंदर एक्स प्लस वाई पास कर रहे थे, राइट। ये कॉल बैक पैटर्न था अपना, याद है। यहाँ पर आप क्या करते थे, वन कॉमा टू, और यहाँ पे आपको फंक्शन पास करनी रहती थी, यहाँ पे आपको रिजल्ट मिलता था, ठीक है। सो बेसिकली अगर आप इसको कंपेयर करना चाहें तो ऐसे ही हो रहा है, राइट। यहाँ पे अगर मैं करूँ ऐड करता मान लीजिए, ठीक है, कुछ भी, तो ऐसे ही काम करते, राइट। आप क्या करते, कुछ भी ए प्लस बी यहाँ से रिटर्न करते और यहाँ पे ऐसे ही हो रहा है, जब ऐड करो तो देन ब्लॉक फिर फंक्शन रन करो, राइट यहाँ पे। और ये एग्जैक्टली हम यहाँ पर कर रहे हैं अगर आप इसको कंपेयर करें तो। सो ये पैटर्न थोड़ा सा अपने को ज़्यादा आसान रहेगा अगर आपको नेस्टेड है, जैसे कि पहले डेटाबेस कॉल करो, रिजल्ट लाओ, फिर उस रिजल्ट में से पीपल का नाम फेच करो, फिर पीपल का प्रोफाइल आईडी फेच करो, उसका फिर उसका लोकेशन फेच करो, ये सारे आप चेन कर सकते हो एक के बाद एक और लोगों को समझ में भी आएगा इंस्टेड ऑफ जो हम अभी बात कर रहे थे ऐसे जाने का, राइट। इससे तो बेटर है, राइट ये। तो बेसिकली इसका ही सोल्यूशन ही है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे और इसके बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.